हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 9 exercise 9.2 and exercise 9.3 introduction. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, एक्सरसाइज 9.2 और एक्सरसाइज 9.3 के बेसिक कॉन्सेप्ट और Introduction को हम लोग क्या करेंगे, समझेंगे। तो देखिए बच्चे, एक्सरसाइज 9.2 और एक्सरसाइज 9.3 दोनों को सॉल्व करने से पहले आप लोगों को उसका Introduction पता होना चाहिए। देखिए बच्चे, चाहे एक्सरसाइज 9.2 हो या 9.3 हो, बच्चे दोनों एक्सरसाइज के लिए ना ये वीडियो क्या है बच्चे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, तभी आप लोग क्या कर सकते हो, एक्सरसाइज 9.2 और 9.3 का क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए बच्चे, एक्सरसाइज 9.2 में है क्या और नाइन, 9.3 में है क्या। तो देखिए बच्चे, एक्सरसाइज 9.2 और 3 में ना आप लोग पढ़ेंगे parallel लाइन्स। parallel लाइन्स तो बोलेंगे सर आप तो ये पढ़ा चुके थे parallel लाइन्स। हाँ बच्चे, parallel लाइन्स ना उन लाइन्स को हम लोग बोलते हैं ना जो क्या करते हैं, जो क्या करते हैं एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है ना बच्चे। क्या है, parallel लाइन्स हैं। एंड ट्रांसवर्सल लाइन क्या होते हैं, ट्रांसवर्सल लाइन हम लोग उस लाइन को बोलते हैं ना जो क्या करते हैं, किसी लाइन्स को ना कट करते हैं, कट करते हैं, कट करते हैं। तो क्या है बच्चे ये, ये है बच्चे ट्रांसवर्सल लाइन। क्या है ये, ट्रांसवर्सल लाइन है। चलिए मैं आप लोग को ना इसको कॉपी में अच्छे से बताता हूँ और समझाता हूँ। तो देखिए बच्चे, मैं आप लोगों को समझाता हूँ Introduction. देखिए बच्चे, सपोज करें ना कि ये क्या है, लाइन एल है और ये क्या है बच्चे, लाइन एम है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ना, यहाँ पर ना line L is parallel to line M है। और ये क्या है बच्चे, सपोज करिए कि ये क्या है, लाइन एन है, जो कि क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन है, जिसको कट कर रहा है। तो बच्चे याद रखो, याद रखो, चाहे तो लाइन parallel हो चाहे तो नॉन parallel हो, चाहे तो लाइन parallel हो या फिर नॉन parallel हो। नॉन parallel मतलब हो इंटरसेक्टिंग लाइन हो। तो बच्चे जब भी किसी दो लाइन को, जब भी किसी दो लाइन को क्या करेगा, कोई एक ट्रांस-, ट्रांसवर्सल लाइन कट करेगा ना, तो हमेशा 8 एंगल्स बनते हैं। कितने एंगल बनते हैं, 8 एंगल्स। तो सपोज करिए कि ये क्या है, एंगल 1, ये क्या है एंगल 2, ये क्या है एंगल 3, ये क्या है angle 4, angle 5, angle 6, angle 7, angle 8। तो टोटल बच्चे 8 एंगल बनते हैं जब भी कोई एक ट्रांसवर्सल लाइन दो लाइन को क्या करेगा, कट करते हुए क्रॉस होगा। तो समझ में आ गया। तो बच्चे देखिए, हम लोग को ना पढ़ना है, जो भी मैं बता रहा हूँ ना, ये तभी, ये, ये वैलिड तभी तक है जब क्या हो, लाइन parallel हो। लाइन parallel होगा तभी ये क्या होगा, कॉन्सेप्ट वैलिड होगा। तो बच्चे आप लोग के बुक में ना पूरा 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 ना parallel लाइन के बारे में बताया गया है पूरा। तो देखिए ना, पहला, पहला, पहला कॉन्सेप्ट समझिए। पहला कॉन्सेप्ट क्या है बच्चे, पहला कॉन्सेप्ट है बच्चे, हम लोग पहला कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, हम लोग पहला कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे करस्पॉन्डिंग एंगल के बारे में, करस्पॉन्डिंग एंगल्स के बारे में। तो बच्चे ये होता क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल होता क्या है। तो बच्चे देखिए ना, तो मैं यहाँ पर बोलूँगा ना कि ना angle one, angle one always equal होगा एंगल 5 के। तो मैं यहाँ पर बोलूँगा कि एंगल 1 इक्वल है एंगल 5 के। दूसरा बोलूँगा कि एंगल 2 इक्वल होगा एंगल 6 के, एंगल 2 इक्वल होगा एंगल 6 के। तीसरा बोलूँगा कि एंगल 4 इक्वल होगा एंगल 8 के, एंगल फोर इक्वल होगा एंगल एट के एंड एंगल थ्री इक्वल होगा एंगल सेवन के, एंगल थ्री इक्वल होगा एंगल सेवन के। तो बच्चे ये क्या है बच्चे, ये है करस्पॉन्डिंग एंगल। क्या है? करस्पॉन्डिंग एंगल है। जब भी हम लोग ऊपर के एंगल का ऊपर के एंगल से बात करते हैं, वन फाइव के इक्वल होगा, टू सिक्स के इक्वल होगा, फोर एट के इक्वल होगा, थ्री सेवन के इक्वल होगा। ये आप चेक कर सकते हो खुद से बना करके, यहाँ पर ये प्रोडक्टर रखिएगा, चेक करिएगा, जितना एंगल वन होगा उतना ही एंगल फाइव होगा, जितना टू होगा उतना ही सिक्स होगा। तो बच्चे इस एंगल को हम बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल। सेकेंड एंगल क्या आता है? सेकेंड एंगल आता है बच्चे हमारा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो बच्चे याद रखिए अल्टरनेट इंटीरियर एंगल में ना हमेशा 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 आप लोग देखोगे कहाँ पर जेड बन रहा है, कहाँ पर क्या बन रहा है, जेड बन रहा है। जेड ऐसे भी बन सकता है, ठीक है ना, जेड ऐसा भी बन सकता है, ठीक है, और जेड ऐसा भी बन सकता है, ठीक है। तो बच्चे हम लोग देखेंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो यहाँ पर देखिए जेड कहाँ बन रहा है, तो बोलोगे ना सर जेड यहाँ पर बन रहा है, तो बोलोगे कि एंगल थ्री इक्वल होगा एंगल फाइव के, तो बोलोगे कि angle three equal angle five. बोलोगे सर जेड ऐसे भी तो बन रहा है, तो एंगल फोर इक्वल होगा एंगल सिक्स के, एंगल फोर इक्वल होगा एंगल सिक्स के। देखिए समझ में नहीं आया, समझा रहा हूँ। देखिए एंगल, देखिए जेड ऐसे बन रहा है तो ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, जेड ऐसे बन रहा है तो यहाँ वाला एंगल इसके इक्वल होगा, ये है बोलने का मतलब, ठीक है। ये हो गया बच्चे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। थर्ड देखते हैं हम लोग, थर्ड है बच्चे अल्टरनेट, अभी बात किए थे इंटीरियर का, आप बात करेंगे एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल। तो अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग ऊपर का एंगल का बात कर रहे हैं, देखिए देखिए ना बच्चे याद रखिए ना, इन सारे एंगल को जो अंदर में एंगल है, अंदर में एंगल है, इन सारे एंगल को, इन सारे एंगल को हम लोग बोलते हैं इंटीरियर एंगल। क्या बोलते हैं? इंटीरियर एंगल। और बाकी के जो बच गए, बाकी के जो बाहर के बच गए उसको हम लोग बोलते हैं एक्सटीरियर एंगल। समझ में आ गया? देखिए बच्चे इसको हम लोग बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, या इसको सिंप्लिसिटी के लिए, सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग इसको क्या क्या बोल सकते हैं, हम लोग इसको बोल सकते हैं अल्टरनेट एंगल। क्या बोलते हैं? अल्टरनेट एंगल, अल्टरनेट एंगल भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है ना। तो हम लोग देखते हैं अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल, तो हम लोग बोलेंगे कि एंगल वन इक्वल होगा एंगल सेवन के, एंगल वन इक्वल होगा एंगल सेवन के, और एंगल टू इक्वल होगा एंगल एट के, एंगल टू इक्वल होगा एंगल एट के, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी। अब नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, नेक्स्ट है हम लोग का, नेक्स्ट है हम लोग का को इंटीरियर एंगल, को इंटीरियर एंगल। को इंटीरियर एंगल क्या होता है बच्चे? को इंटीरियर एंगल में ना हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं ना कि ये this angle plus this angle दोनों को, दोनों को, दोनों को ऐड करने पर, दोनों को ऐड करने पर, दोनों को ऐड करने पर हमेशा 180 डिग्री आएगा। तो बोलोगे कि angle four plus angle five, angle four plus angle five दोनों को ऐड करने पर 180 आएगा। और angle three plus angle six, angle three plus angle six दोनों को ऐड करने पर 180 आएगा। तो यह बच्चे को इंटीरियर एंगल, क्या है ये? को इंटीरियर एंगल। और वैसे ही आप पढ़ेंगे को एक्सटीरियर एंगल, को एक्सटीरियर एंगल मतलब कि आप इस एंगल को और इस एंगल को प्लस करिए तो 180 आएगा, इस एंगल को और इस एंगल को प्लस करिए तो बच्चे क्या आएगा आपका 180 आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? फिर से बता रहा हूँ, 1 और 8 को प्लस करिए तो 180 आएगा, 2 और 7 को प्लस करिए तो 180 आएगा। तो बच्चे ये है एक्सटीरियर एंगल। क्या है? Exterior angle. तो नेक्स्ट बच्चे देखिए, नेक्स्ट क्या है? को एक्सटीरियर एंगल। तो मैं यहाँ बोलूँगा कि फिफ्थ क्या है बच्चे? को एक्सटीरियर एंगल। तो को एक्सटीरियर एंगल में अभी बताया कि एंगल 1 प्लस एंगल 8 करने पर आएगा 180 degree and angle 2 plus angle 7 करने पर आएगा 180 डिग्री आएगा। ठीक है, आई थिंक इतना समझ में आ गया होगा। तो बच्चे देखिए हम लोग का यहाँ से कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन ही क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला ना बच्चे, कंक्लूजन मैं बता दूं, कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन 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 क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला बच्चे कि हम लोगों ने देखा कि एंगल 1 एंगल 5 के इक्वल है, एंगल 1 एंगल 5 के इक्वल है, और फिर देखा कि एंगल 5 एंगल 3 के भी इक्वल है, और फिर देखा कि एंगल 3 एंगल 7 के भी इक्वल है। ठीक है, एंड देखा कि एंगल 2 एंगल 6 के इक्वल है और एंगल 6 इक्वल है बच्चे, एंगल 6 इक्वल है एंगल 4 के, और एंगल 4 इक्वल है एंगल 8 के। मतलब देखिए ये है बोलने का मतलब कि एंगल 1 एंगल 3 के इक्वल है, एंगल 3 एंगल 5 के इक्वल है और एंगल 5 एंगल 7 के इक्वल है, 2 4 के इक्वल है, 4 6 के इक्वल है, 6 8 के इक्वल है। मतलब कि ये वाले दो एंगल और ये वाले दो एंगल ये चारों इक्वल इक्वल होते हैं, और ये वाले दो एंगल और ये वाले दो एंगल ये चारों क्या होते हैं, इक्वल इक्वल होते हैं। आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा बच्चे। अब देखिए ना बच्चे, अब मैं क्या बता रहा हूँ आप लोग को, अब मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ट्रिक बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी किसी भी किसी भी क्वेश्चन को ना आप लोग इन स्टेप्स को अगर फॉलो करोगे ना तो आप लोग से हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट। देखिए बच्चे स्टेप्स क्या है, स्टेप्स क्या है, सबसे पहले सबसे पहले आप लोग को अगर आप लोग कहीं पर फंस जाओ, कहीं पर फंस जाओ कि आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहा है, क्वेश्चन नहीं बन रहा, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले आप देखोगे जेड, क्या देखोगे, कहीं पर जेड बन रहा है कि नहीं बन रहा है। जेड ऐसे भी बन सकता है, बताया हूँ, जेड, जेड ऐसे भी बन सकता है, जेड आपका ऐसा भी बन सकता है, ठीक है, और जेड आपका ऐसा भी बन सकता है। तो सबसे पहले आप जेड देखोगे कहीं पर अगर जेड बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर कभी फंसते हो तो आप लोग जेड को देखना, अगर फंस रहे हो तो पक्का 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 बोल रहा हूँ ना, आप, आप लोगों से यही कॉन्सेप्ट लगेगा और आप लोग उसको तुरंत बना लोगे। अगर मान लो जेड वाला कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा है तो क्या करोगे, अगर देखिए जेड वाला कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा है तो आप क्या करोगे, तो आप करोगे ये कि आप देखोगे ये कहीं पर ऐसा बन रहा है क्या, क्रॉस, कहीं पर अगर क्रॉस बनता हुआ दिखेगा, कहीं पर अगर क्रॉस बनता हुआ दिखेगा तो समझ जाओ समझ जाओ समझ जाओ कि वहाँ पर दिस एंगल दिस एंगल के इक्वल होगा and this angle दिस एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। थर्ड, अगर फिर भी फंसे रहे, फिर भी फंसे रहे तो देखिए कहीं पर लाइन है क्या, कहीं पर लाइन, अगर कहीं पर लाइन है, लाइन है मतलब कि Straight line है, Straight line है, तो Straight line पे कितना एंगल बनता है, तो मैं बता चुका हूँ आप लोग को Straight line पे एंगल बनता है वन एटी का। तो देखिए कहीं पर ऐसा करके कुछ बन रहा है क्या, ऐसा करके, अगर ऐसा करके बन रहा होगा तो बोलेगा ना कि this angle plus this angle दोनों को ऐड करूँगा तो कितना आएगा, वन एटी आएगा। अगर फिर भी नहीं बने, फिर भी नहीं बने तो लास्ट बोल रहा हूँ, लास्ट बोल रहा हूँ कि कहीं पर देखिए कहीं पर ट्रायंगल बन रहा होगा, क्या बन रहा होगा, ट्रायंगल बन रहा होगा, ट्रायंगल बन रहा होगा। अगर ट्रायंगल बन रहा है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि angle A plus angle B plus angle C तीनों का सम कितना होता है, बता तो जरा। तो बोलोगे the sum of all angle of a triangle is equal to one eighty degree. तो angle A plus angle B plus angle C is equal to one eighty degree. मैं चारों का नाम लिख दूँ ना किसके क्या क्या नाम है, तो बच्चे देखिए जब इससे बनेगा ना तो इसको हम लोग बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अगर इससे बनेगा ना तो हम लोग बोलेंगे इसको vertically opposite angle. अगर इससे बनेगा ना बच्चे तो इसको हम लोग बोलेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं लीनियर पेयर ऑफ एंगल। और बच्चे अगर इससे बन रहा है ना तो इसको हम लोग बोलते हैं एंगल सम प्रॉपर्टी बोल लो, angle sum property, angle sum property of a triangle. और बच्चे देखिए मैं ना hundred percent, hundred percent sure हूँ, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ ना कि अगर आप लोग कहीं पर कभी भी, कभी भी, कभी भी फंसोगे ना कहीं पर भी क्वेश्चन पर भी, तो इन चारों बातों का ध्यान रखना, आप देखना हंड्रेड, क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा, हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा। और नहीं तो आप लोग क्या कर सकते हो, इसको तो मैं पढ़ाया हूँ आप लोगों को, इस कॉन्सेप्ट को, इसको तो पढ़ाया हूँ, तो आप लोग इसको एक बार समझ सकते हो कि हाँ। और इसको ना आप लोग ना खुद से बना करके देखिएगा, खुद से बना करके देखिएगा, खुद से, कि आप लोग बिना देखे ना इसको ना खुद से बनाएगा कि आप लोग आप सही से बना पा रहे हो या नहीं बना पा रहे हो। अगर सही बना रहे हो इट मीन्स आप लोग को समझ में आ चुका है, और गलती हो रहा है तो चेक करिए कहाँ पर गलती हो रहा है। और बाकी कहीं पर अगर भूल रहे हो तो इन चारों स्टेप्स को याद रखिएगा, इन चारों स्टेप्स को अगर आप फॉलो करोगे ना तो मैं आपसे हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूँ ना कि आपसे हर क्वेश्चन बन जाएगा ईजिली। तो बच्चे यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये हमारा Introduction वीडियो क्या होता है बच्चे, ओवर होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, एक्सरसाइज 9.2 के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और समझेंगे। बच्चों आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए ना हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आई होप आपको वीडियो यूजफुल लगा होगा और आपको आज कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है ना तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.